Hello everyone, जय हिंद। Welcome to Jha Sir Academy for IAS. Guys, यहाँ पे आपको सिविल सर्विसेज की प्रिपरेशन कराई जाती है और हेल्प की जाती है कि आपको किस तरीके से प्रिपेयर करना है। यहाँ पे आपको आपकी प्रिपरेशन को एनहांस करने के लिए कुछ फ्री कंटेंट्स प्रोवाइड किए जाते हैं आपकी प्रिपरेशन के लिए। कहाँ पे आपको यूट्यूब प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। आप यूट्यूब पे जब जाएंगे तो आपको वहाँ पे वेरियस प्लेलिस्ट अवेलेबल होंगी, जहाँ पे आपको जो डेली करंट अफेयर्स के लेक्चर्स अपलोड किए जाते हैं आपको उनकी प्रॉपर तरीके से प्लेलिस्ट अवेलेबल होगी। उसी के साथ साथ आपको मंथली प्लेलिस्ट भी मिलेगी करंट अफेयर्स की और ईयरली प्लेलिस्ट भी मिलेगी। और साथ ही जो करंट अफेयर्स डेली बेसिस पे आप लोगों को प्रोवाइड किए जाते हैं उन्हीं की फ्री ऑफ कॉस्ट आपको पीडीएफ्स भी दी जाती है हमारे टेलीग्राम चैनल पे। सो गाइज, अगर आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो तुरंत डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ पे आपको लिंक प्रोवाइडेड होगा जहाँ से आप हमारे चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं और वहाँ से आप हमारी सारी पीडीएफ्स का एक्सेस ले सकते हैं। और उसी के साथ साथ गाइज, आप लोगों के लिए एक बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव स्टार्ट किया गया है मेंस के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन एनालिसिस का। आपको, आपके लिए डेली बेसिस पर एनालिसिस किया जाता है और उसकी आप लोगों को प्लेलिस्ट प्रोवाइडेड है हमारे यूट्यूब चैनल पे ही, अलग-अलग पेपर में प्रोवाइडेड है आप लोगों के कन्वीनियंस के लिए G S one, G S two, G S three and G S four की। उसी के साथ साथ आप लोगों के लिए जी एस के अलग-अलग सब्जेक्ट्स की भी प्लेलिस्ट अवेलेबल है। इकोनॉमिक्स है जैसे सी सैट की आप लोगों के पास प्लेलिस्ट होगी और हिस्ट्री की भी प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी जो कि बिल्कुल फ्री होगी, वो आपको यूट्यूब पे ही अवेलेबल होगी। और इन्हीं प्लेलिस्ट में साथ ही साथ नए-नए कंटेंट्स भी रेगुलर बेसिस पे ऐड ऑन किए जाएंगे, जिसके लिए आप लोगों को झा सर अकेडमी को रेगुलरली फॉलो करना है और अपनी प्रिपरेशन को एनहांस करना है, राइट। और उसी के साथ साथ गाइज कुछ पेड कोर्सेज भी हैं जो आप लोगों के लिए लाए गए हैं Jha Sir Academy for IAS के द्वारा, जो जिन पेड कोर्सेज को झा सर खुद पर्सनली मेंटोर करते हैं, खुद उसको रिलेट करते हैं। जैसे कि जीएस का प्री प्लस मेंस बैच है गाइस, बिल्कुल जीरो से तैयारी करवाई जा रही है, झा सर खुद तैयारी करवाते हैं, पर्सनल गाइडेंस आपको दी जाती है, प्रॉपर तरीके से आपको अटेंशन प्रोवाइड की जाती है और बिल्कुल बेसिक से आपको तैयारी करवाई जा रही है आपकी प्रिपरेशन को एनहांस करने के लिए, राइट। तो आप इन कोर्सेज को भी ज़रूर ज्वाइन कीजिए। जैसे कि एक मेंस का भी आंसर राइटिंग का टेस्ट सीरीज बैच चल रहा है और प्रीलिम्स का भी टेस्ट सीरीज कोर्स चल रहा है गाइज, जो आपको हमारी ऐप पे टेस्ट सीरीज प्रोवाइड की जाएंगी। टेन थाउजेंड क्वेश्चंस की आपको प्रैक्टिस कराई जाएगी। वो टेन थाउजेंड क्वेश्चंस आपको कहाँ पे अवेलेबल होंगे? Jha Sir Academy for IAS की वेबसाइट पे भी अवेलेबल हैं और हमारा एक ऐप भी है Jha Sir Academy for IAS, आप अगर डालेंगे तो प्ले स्टोर से आपको वो ऐप मिल जाएगी, आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। वहाँ पे आपको प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज़ का एक्सेस भी मिल जाएगा और उसी के साथ साथ इतनी बेहतरीन ऐप है कि आपको वहाँ पे स्टडी टूल्स भी अवेलेबल हैं कि आपकी जो स्टडी है आप उसको ट्रैक कर सकते हैं कि आप कितना टाइम इफेक्टिवली स्टडी कर रहे हैं। तो इस ऐप को गाइस ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा और डाउनलोड कीजिएगा और वेबसाइट भी अवेलेबल है उस वेबसाइट पे भी आप जाके सब कुछ एक्सेस कर सकते हैं जो कि ऐप पे अवेलेबल है, right. So guys, Jha Sir Academy को रेगुलरली फॉलो करते रहिएगा। हेलो एवरीवन, जय Hind. Welcome to Jha Sir Academy for IAS. Guys, हम कर रहे हैं geography की NCERT क्लास टेंथ, और क्लास टेंथ की NCERT में हमने चैप्टर टू स्टार्ट किया था। चैप्टर टू है हमारा forest and wild life resources, one और वन्यजीव संसाधन। तो ये जो forest and wild life resources है, इसके बारे में कुछ हमने क्लास नाइन्थ की NCERT जो हमने कवर की है उसके लास्ट चैप्टर में भी हमने थोड़ा बहुत देखा था, बेसिक हमने वहाँ पे भी पढ़ा था। इसमें हम और डिटेल, डिटेल में, अ, पढ़ रहे हैं, सारी चीज़ें हम इसमें कवर करेंगे। बहुत ही इम्पॉर्टेंट चैप्टर है, लेकिन उसी के साथ साथ बहुत ईजी चैप्टर भी है, ठीक है। बहुत सारे फैक्ट्स पॉइंट्स जो हैं वो आप लोग जानते हैं, समझते हैं। सिर्फ क्या है कि एक रीडिंग करनी है, एक बार समझना है, गो थ्रू करना है। और ये चैप्टर्स ऐसे हैं जिनको कि एक बार अगर अच्छे से रीड कर लिया तो दोबारा रीड करने की भी ज़रूरत नहीं है बिल्कुल भी, राइट। तो कल हमने जो जो चीज़ें कवर की थी उनको फटाफट से टू टू फोर मिनट्स में ओवरव्यू ले लेंगे, उसके बाद अपना आगे का लेक्चर स्टार्ट करेंगे, अपना आगे का चैप्टर स्टार्ट करेंगे, right. So let's start with it. तो हमने क्या चीज़ देखी थी कि हमारा जो प्लानट है इस पे सिर्फ हम लिव, अ, लिविंग बींग्स में या ह्यूमन बींग्स सिर्फ हम ही नहीं है, मतलब हम ही ह्यूमन बींग्स ही, अ, लाइफ स्पेंड नहीं कर रहे हैं, यहाँ पे जी रहे हैं। हम इस प्लानट को शेयर कर रहे हैं बहुत सारे, अ, लिविंग बींग्स से, बहुत सारी बायोडाइवर्सिटी हमें देखने को मिलती है। और ये हमने बात की थी प्लांट स्पीशीज़ और एनिमल स्पीशीज़ में कि इंडिया जो है एक, अ, पूरे वर्ल्ड में से उन कंट्रीज़ में से एक है जिसके, जिसमें बहुत ही ज़्यादा रिच बायोडाइवर्सिटी हमें देखने को मिलती है, चाहे वो प्लांट्स की बात करें या फिर एनिमल्स की बात करें। और सभी एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट है इन वन वे और दी अदर। तो सभी का सर्वाइवल, सभी की एग्जिस्टेंस और सभी का कंजर्वेशन प्रॉपरली नेसेसरी है हमारे लिए और हर एक लिविंग ऑर्गेनिज्म के लिए, ठीक है। अब उसके बाद लेकिन हो क्या रहा है कि क्योंकि अब क्या चीज़ थी हमने बात की थी कि जो चीज़ हमारे पास है हम उस चीज़ की इम्पोर्टेंस नहीं समझते जब तक वो कि वो हमारे पास है। तो सिमिलरली फ्लोरा एंड फौना जो है हमारी, हमने उनको इतना इनसेंसिटिव बिहेव किया, हमने इतना फॉर ग्रांटेड लिया कि हमने उनको ओवर एक्सप्लॉयटेशन किया उसका। और जब वो स्ट्रेस में है तो आज हमें उसकी नीड का पता चल रहा है, आज हमें उसकी इंपॉर्टेंस का पता चल रहा है, क्योंकि उसकी वजह से काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स फेस की जा रही है।
तो उसकी वजह से अब क्या हो रहा है, ये प्रॉब्लम क्यों अराइज हुई है, आज हमें इंपॉर्टेंस का क्यों पता चल रहा है, क्योंकि हमें क्या दिख रही है कि काफ़ी ज़्यादा ऐसी फ्लोरा फौना है जो कि आज क्रिटिकल एंडेंजर्ड कैटेगरी में है, जो कि ऐसे पॉइंट पे आ गई है कि वो विलुप्त हो जाएगी अगर अभी भी हमने उन पे ध्यान नहीं दिया। और काफ़ी सारी ऐसी भी स्पीशीज़ हैं जिनको, जिनके बारे में हमें पता ही नहीं है, जो कि विलुप्त हो ही चुकी हैं, उनके बारे में तो हमें पता भी नहीं है कुछ। तो उसी के बेसिस पे क्या हुआ कि IUCN ने, international union for conservation of nature and natural resources, IUCN ने कुछ क्लासिफिकेशन दी स्पीशीज़ की। उन्होंने क्या कहा कि एक तो होते हैं नॉर्मल स्पीशीज़ जिनकी पॉपुलेशन सही है, उन पे हमें ज़्यादा दिक्कत लेने की ज़रूरत नहीं है, हमें टेंशन वाली बात नहीं है, वो ठीक है। एक होते हैं एंडेंजर्ड स्पीशीज़ जिनकी जो पॉपुलेशन है जो नॉर्मल होनी चाहिए उससे काफ़ी ज़्यादा कम है, और अगर अभी से उन पे ध्यान नहीं दिया गया, उनको, उनका बचाव करने पे, ऐसे फैक्टर्स पे जिनकी वजह से वो कम हो रही हैं, तो ये जो स्पीशीज़ है वो विलुप्त हो जाएंगी, एक्सटिंक्ट हो जाएंगी, ठीक है, वो होती है एंडेंजर्ड स्पीशीज़। उसके बाद आती है वल्नरेबल स्पीशीज़ जिसकी पॉपुलेशन कम होनी शुरू हो गई है, कम हो रही है, तो अभी वो क्या है लाइमलाइट में वल्नरेबल हो चुकी है, अगर उस पर अभी से ध्यान नहीं दिया तो वो एंडेंजर्ड कैटेगरी में चली जाएगी और धीरे धीरे फिर वो एक्सटिंक्ट हो जाएगी। तो अभी से ध्यान देना ज़रूरी है ताकि वो एंडेंजर्ड में ना जाए। उसके बाद उन्होंने कहा एक स्पीशीज़, एक कैटेगरी है रेयर स्पीशीज़। रेयर स्पीशीज़ कौन से हैं? जो वैसे ही कम पॉपुलेशन में है, कम ही हमें देखने को मिलते हैं, तो अब ऑलरेडी कम है तो उसको टाइम नहीं लगेगा वल्नरेबल कैटेगरी में शिफ्ट करने से और करने में, और वल्नरेबल से एंडेंजर्ड कैटेगरी में शिफ्ट करने में, तो उस पर भी प्रॉपर ध्यान हमें देने की ज़रूरत है। उसके बाद बात हुई थी एंडेमिक स्पीशीज़ के। एंडेमिक कौन से होते हैं? जो कुछ नेचुरल या जोग्राफिकल बैरियर की वजह से एक ही जगह पे ही रहते हैं, सिर्फ हमें वहीं देखने को मिलते हैं एक पर्टिकुलर रीजन पे। उसके बाद एक्सटिंक्ट स्पीशीज़ है। एक्सटिंक्ट स्पीशीज़ वो हैं जो कि विलुप्त हो चुकी हैं, अब हमें वो देखने को नहीं मिलती। विलुप्त होने का मतलब ये नहीं है कि पूरी के पूरे प्लानट से ही विलुप्त हो चुके, पूरे वर्ल्ड में कहीं पे भी नहीं है, वो एक लोकल सॉरी वो एक लोकल एरिया में भी हो सकती है, रीजन में भी हो सकती है, कंट्री में भी हो सकती है, कॉन्टिनेंट में भी हो सकती है और ऑल ओवर दी वर्ल्ड भी हो सकती है। मतलब कि जो अब हमें देखने को नहीं मिलती वो होती है हमारी एक्सटिंक्ट स्पीशीज़। उसके बाद फिर हमने क्या बात की थी कि अगर हम अपने आसपास देखें तो बहुत सारे रिसोर्सेज ऐसे हैं जो कि हमें फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ से मिलते हैं।
अब जो हमें उनसे मिलते हैं तो हम उनको ज़्यादा से ज़्यादा ले रहे हैं, उनका कंजम्पशन कर रहे हैं, ओवर कंजम्पशन हो रही है, ओवर एक्सप्लॉयटेशन हो रही है, जिसकी वजह से वो डिप्लीट होते जा रहे हैं। कॉलोनियल पीरियड पे ये बहुत ज़्यादा डैमेज हुआ है उनकी एक्टिविटीज़ की वजह से, कमर्शियल एक्टिविटीज़, इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ की वजह से, और उसके बाद इंडिपेंडेंस के बाद भी एग्रीकल्चर पे ही ध्यान देने की वजह से हमने इन फॉरेस्ट को पे ध्यान नहीं दिया और फॉरेस्ट जो लैंड है वो कन्वर्ट होती चली गई, ख़त्म होती चली गई। ठीक है, तो इस पर फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया ने क्या कहा था कि 1951 टू 1980 में 26,200 स्क्वायर किलोमीटर जो फॉरेस्ट की लैंड है वो एग्रीकल्चर लैंड में कन्वर्ट हो चुकी है। और उसके अलावा जो हमें झूम कल्टीवेशन देखने को मिलती है उससे भी हार्म हुआ है। ठीक है, डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स है उससे फॉरेस्ट लैंड कम हुई है। कुछ प्रोजेक्ट्स चलाए जाते हैं जैसे कि नर्मदा सागर प्रोजेक्ट है, उसकी वजह से भी हमें डिफॉरेस्टेशन देखने को मिलती है, माइनिंग की वजह से होती है। तो काफ़ी चीज़ें हैं जिसकी वजह से हमें डिफॉरेस्टेशन देखने को मिलती है। और उसका एक रिजल्ट हमें क्या देखने को मिलता है, डिफॉरेस्टेशन की वजह से क्या होता है कि जो स्पीशीज़ उस फॉरेस्ट में रह रही हैं तो उस फॉरेस्ट में रहने वाली स्पीशीज़ का नेचुरल हैबिटेट चला जाता है, डैमेज हो जाता है। तो अब वो क्या करते हैं, वो अपने फूड के लिए, पानी के लिए, शेल्टर के लिए वो बाहर निकल के आते हैं। तो उसकी वजह से हमें क्या चीज़ आज के टाइम पे सबसे ज़्यादा क्या चीज़ देखने को मिल रही है, ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्लिक्ट। ठीक है, तो उनको कंजर्व करने की ज़रूरत है और आज के टाइम पे हम कर भी रहे हैं। जैसे प्रोजेक्ट टाइगर है, प्रोजेक्ट राइनो है, जो हमने बात की थी, वो उनकी कंजर्वेशन के लिए ही लाए गए हैं, राइट। तो इतना हमने कल के लेक्चर में कवर कर लिया था। Now moving on to our, to the further chapter. Many foresters and environmentalists hold the view that the greatest degrading factors behind the depletion of forest resources are grazing and fuel wood collection. अब कुछ फॉरेस्टर्स या एनवायरमेंटलिस्ट हैं, उन्होंने जो अपनी सर्वे की, उन्होंने अपनी जो रिपोर्ट निकाली, उन्होंने पढ़ा, सब कुछ स्टडी की, तो उसके बेसिस पे उन्होंने क्या चीज़ पाई कि सबसे ज़्यादा जो ये फॉरेस्ट डिग्रेड होते जा रहे हैं, फॉरेस्ट लैंड कम होती जा रही है, वो किसकी वजह से है, या ये जो फॉरेस्ट के रिसोर्सेज हैं ये कम होते जा रहे हैं, वो उसका मेन रीजंस क्या है। एक तो ग्रेजिंग और दूसरी है फ्यूल वुड कलेक्शन, कि मतलब जो अपनी लाइफ स्टॉक को चराते हैं तो वो बहुत ज़्यादा हो रहा है, जिसकी वजह से इंटेंसिव हो रहा है वो काफ़ी, जिसकी वजह से फॉरेस्ट के रिसोर्सेज डिप्लीट हो रहे हैं। और दूसरा जो फ्यूल वुड कलेक्ट करते हैं, जो हम फॉरेस्ट के रिसोर्सेज को कलेक्ट करते हैं, वो भी हम ज़्यादा मात्रा में कलेक्ट कर रहे हैं, जिसकी वजह से फॉरेस्ट रिसोर्सेज ही ऑल टुगेदर डिप्लीट होते जा रहे हैं। Though there may be some substance in their argument, yet the fact remains that a substantial part of the fuel fodder demand is met by lopping rather than by felling entire trees.
तो अब कुछ में, कुछ जगहों पे या कुछ चीज़ों में कुछ आर्ग्यूमेंट भी हुई है, ठीक है, कि उन्होंने क्या कहा है कि पूरे के पूरे जैसे फ्यूल वुड कलेक्शन की बात करी है, कर रहे हैं कि भाई फ्यूल वुड कलेक्शन में बहुत ज़्यादा फॉरेस्ट रिसोर्सेज डिप्लीट होते हैं, तो क्या कह रहे हैं कि भाई फॉरेस्ट डिप्लीट हो रहा है, पेड़ काटे जा रहे हैं। तो वो क्या कह रहे हैं, कुछ इस आर्ग्यूमेंट में ये भी बोलते हैं कि जो ये फ्यूल कलेक्ट किया जा रहा है या फॉडर कलेक्ट किया जा रहा है, इसकी डिमांड बढ़ रही है, तो वो क्यों बढ़ रही है, उसमें मतलब वो जो डिमांड बढ़ने की वजह से पूरा का पूरा पेड़ नहीं काटा जा रहा, उसके कुछ जो ज़रूरत है थोड़े से कुछ रिमेन्स ही लिए जा रहे हैं, उसमें से पूरा का पूरा पेड़ पेड़ नहीं काटा जा रहा है। तो आप इस तरीके से उसको कंप्लीट रीज़न नहीं बोल सकते हैं। The forest ecosystems are repositories of some of the country's most valuable forest products, minerals and other resources that meet the demands of the rapidly expanding industrial urban economy. कि जो फॉरेस्ट की इकोसिस्टम है वो एक तरीके से रिपोजिटरी है। कैसे कि जो कंट्री के सबसे ज़्यादा मोस्ट वैल्यूएबल प्रोडक्ट्स हैं या मिनरल्स हैं या जो दूसरे रिसोर्सेज हैं, जो कि जैसे आज के टाइम पे क्या हो रहा है, बहुत ज़्यादा हमें इंडस्ट्रियलाइजेशन, अर्बनाइजेशन देखने को मिल रही है, एक्सपैंड होती ही जा रही है और बहुत फास्ट पेस पे एक्सपैंड होती जा रही है। तो जब वो एक्सपैंड हो रही है अर्बनाइजेशन, इंडस्ट्रियलाइजेशन, तो उनको जो रिसोर्सेज की ज़रूरत है, उनको जो भी प्रोडक्ट्स की रिक्वायरमेंट है, तो वो रिसोर्सेज के लिए सबसे ज़्यादा most viable and most valuable हमें देखने को मिलते हैं फॉरेस्ट के ecosystems. These protected areas thus mean different things to different people and therein lies the ground, fertile ground for conflicts. अब ये जो प्रोटेक्टेड एरिया है ये अलग-अलग लोगों के लिए अलग-अलग इनका मीनिंग है, उनके लिए अलग-अलग चीज़ मैटर करती है इस चीज़ के लिए। और क्योंकि उनके अब वही है ना कि हर एक पर्सन का ओपिनियन, हर एक पर्सन का इंटरेस्ट सेम नहीं होता, और जहाँ पे डिफरिंग इंटरेस्ट हैं, डिफरिंग ओपिनियंस हैं, वहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट तो जायज़ सी बात है। तो वही चीज़ है कि यहाँ पे जो जो भी ये प्रोटेक्टेड एरियाज़ हैं, फॉरेस्ट इकोसिस्टम है या जो जो प्रोटेक्टेड एरियाज़ हैं, वहाँ पे हर एक पर्सन के लिए हर एक चीज़ का मीनिंग अलग है। किसी के लिए कुछ चीज़ ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ज़्यादा मीनिंगफुल है, किस, किसी के लिए कोई चीज़ है जिसकी वजह से फर्टाइल ग्राउंड के लिए क्या हो रहा है, कॉन्फ्लिक्ट्स बढ़ते जा रहे हैं। Habitat destruction, hunting, poaching, over exploitation, environmental pollution, poisoning and forest fires are factors which have led to the decline in India's biodiversity.
अब जो इंडिया की बायोडाइवर्सिटी, जैसे कि अगर हम प्लांट्स के एनिमल्स की बात करें, फॉर एग्जांपल एनिमल्स की अगर हम बात करें तो हम जब फॉरेस्ट को कट कर रहे हैं तो वो जो एनिमल्स क्या करते हैं, वो जंगलों में रहते हैं, तो जंगल क्या है, उनका घर है। हम उनके घर को ही अगर काट रहे हैं या फिर जो अभी हमें बहुत ज़्यादा प्रिवेलिंग फॉरेस्ट फायर्स देखने को मिलती हैं, अब उनके घरों में आग अगर लगेगी तो उनका हैबिटेट तो डिस्ट्रक्ट हो रहा है ना, तो उसकी वजह से वो क्या हो रही है, वो थ्रेटन हो रहे हैं, उनकी लाइफ पे हमें इफ़ेक्ट देखने को मिल रहा है। दूसरा, हंटिंग हो रही है, पोचिंग हो रही है, ठीक है, ओवर एक्सप्लॉइट कर रहे हैं हम उनको अपनी नीड्स के लिए, अपने बेनिफिट्स के लिए। दूसरा, एनवायरनमेंट में जो पोल्यूशन है वो पोल्यूशन की वजह से भी क्या हो रहा है कि जो एनिमल्स हैं उनका हैबिटेट भी डिस्ट्रक्ट हो रहा है, उनकी हेल्थ भी बहुत ज़्यादा डैमेज हो रही है, जिसकी वजह से हमें जो इंडिया की बायोडाइवर्सिटी है वो डिक्लाइनिंग पे ही देखने को मिल रही है। Other important causes of environmental destruction are unequal access, inequitable consumption of resources and differential sharing of responsibility for environmental well-being. अब कुछ और जो दूसरे इंपॉर्टेंट कॉजेज़ हैं एनवायरमेंटल डिस्ट्रक्शन के, कि भाई ये जो हमारा पूरा एनवायरनमेंट है ये डिस्ट्रक्ट क्यों हो रहा है, डैमेज क्यों हो रहा है, वो है कि एक तो अनईक्वल एक्सेस कि क्या चीज़ है जो हमने लास्ट चैप्टर में बात की थी। अनईक्वल एक्सेस क्या है कि कुछ फ्यू इंडिविजुअल्स के हाथ में बहुत ज़्यादा रिसोर्सेज हैं और कुछ के पास नहीं है, क्योंकि उनके वो एक्सेसिव एक्सेस ही नहीं कर पा रहे उनको, कुछ मैक्सिमम एक्सेस नहीं कर पा रहे, जो एक्सेस कर पा रहे वो बहुत कम इंडिविजुअल्स हैं, जिसकी वजह से हमें वो गैप भी देखने को मिलता है कि टू सेक्शंस भी डिवाइड हो रहे हैं, रिच एंड पुअर, तो वो एक रीज़न है, ठीक है। इनइक्विटेबल कंजम्पशन ऑफ रिसोर्सेज वही चीज़ है कि जिसके पास एक्सेस है, कि अगर मान लीजिए टेन परसेंट ऑफ पीपल के पास अगर एक्सेस है तो वो टेन परसेंट ऑफ पीपल ही तो उसको कंजम कंज्यूम कर रहे हैं ना उन रिसोर्सेज को, बाकी के नाइन्टी परसेंट का क्या, वो सफ़र कर रहे हैं। Differential sharing of responsibility for environmental wellbeing. अब डिफरेंशियल शेयरिंग ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है कि सब इक्वल रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं ले रहे हैं कि हमें एनवायरनमेंट को बचाना है, हमें हमें एनवायरनमेंट को कंजर्व करना है। ये रिस्पॉन्सिबिलिटी सबको इक्वली ही लेनी पड़ेगी, सब इक्वल इसको इम्पोर्टेंस देंगे जबकि हाँ एनवायरनमेंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, क्लाइमेट इंपॉर्टेंट है, हमें उसको बचाना है, ठीक है, हमें उसके बचाव के लिए काम करने हैं। जब तक सब इकट्ठे मिलके आके काम नहीं करेंगे तब तक ये पॉसिबल ही नहीं है। लेकिन ये चीज़ नहीं हो रही है, क्या हो रहा है कि डिफरेंशियल रिस्पॉन्सिबिलिटी शेयर कर रहे हैं कि हमने तो इतना ज़्यादा पोल्यूशन नहीं क्रिएट किया ना, हमने एनवायरनमेंट को इतना ज़्यादा डिग्रेड नहीं किया, तो हम क्यों इतनी ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी लें काम करने पे, वो चीज़ हो रही है। तो कोई इक्वल लेवल पे आके नहीं इस पे काम कर रहा है एनवायरनमेंट की वेलबींग के लिए, तो उसकी वजह से भी हमें एनवायरमेंटल डिस्ट्रक्शन देखने को मिल रही है।
Overpopulation in third world countries it is often cited as the cause of environmental degradation. Third world countries कौन सी हैं? आप लोगों को पता होगा कि कोल्ड वॉर एरा जो था उस टाइम पे हमें दो पावरफुल देखने को मिलती थी, ठीक है, दो पावर्स थी उस टाइम पे, यूएसए और यूएसएसआर। तो उनके बीच में जो कॉन्फ्लिक्ट्स थे, उनके बीच में जो एक कोल्ड वॉर चल रहा था, तो कुछ कंट्रीज़ ऐसी थी जिन्होंने यूएसए को ज्वाइन किया था और कुछ कंट्रीज़ ऐसी थी जिन्होंने यूएसएसआर को ज्वाइन किया था, और कुछ कंट्रीज़ ऐसी थी जिन्होंने यूएसए को भी ज्वाइन नहीं किया और यूएसएसआर को भी ज्वाइन नहीं किया, ठीक है, वो अलग रहे थे, जैसे कि इंडिया। तो इन कंट्रीज़ को जो इन दोनों ही मेजर पावर्स का हिस्सा नहीं बने थे, उनको क्या नाम दिया गया था? थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़। कि एक वर्ल्ड तो कौन सा है जो यूएसए की यूएसए है और उसके उसमें जो भी कंट्रीज़ है वो एक वर्ल्ड वो है, एक वर्ल्ड यूएसएसआर और उसका ग्रुप में जितनी कंट्रीज़ हैं फेवर में वो हैं, और थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ कौन सी हैं जो इन दोनों में से किसी के भी फेवर या अगेंस्ट में नहीं है। तो ये जो थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ हैं इनमें क्या बोला जाता है कि एक आ, मतलब ओवर पॉपुलेशन जो है इसमें, क्योंकि पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, पॉपुलेशन एक्सप्लोजन यहाँ पे एक रीज़न, मेजर रीज़न बताया जाता है एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन का, ठीक है। However an average American consumes forty times more resources than an average Somalian. लेकिन अगर देखा जाए एवरेज बेसिस पे तो एक जो अमेरिकन है वो चालीस टाइम्स, चालीस गुना, फोर्टी टाइम्स ज़्यादा रिसोर्सेज कंज्यूम करते हैं अगर हम सोमालियन लोगों की बात करें तो। Similarly, the richest 5% of Indian society probably cause more ecological damage because of the amount they consume than the poorest 25%. वही चीज़ है कि क्योंकि जो एक्सेस है वो कुछ पर्टिकुलर बहुत कम लोगों के पास है, कम परसेंटेज ऑफ लोगों के पास इन रिसोर्सेज का एक्सेस है, तो इन रिसोर्सेज का एक्सेस होने की वजह से कुछ लोगों के पास सबसे ज़्यादा जो एक्सप्लॉइट है वही लोग कर रहे हैं, वही लोग सबसे ज़्यादा कंज्यूम कर रहे हैं। तो वही लोग क्या कर रहे हैं, एक्सप्लॉइट करने में, उन रिसोर्सेज को ट्रांसफॉर्म करने में सबसे ज़्यादा इकोलॉजिकल डैमेज यही लोग पहुंचा रहे हैं, क्योंकि ज़्यादा यही कंज्यूम कर रहे हैं। The former shares minimum responsibilities for environmental wellbeing. लेकिन अब क्या है कि जो जैसे अब इसने डिवाइड क्रिएट कर दिया रिच और पुअर में, तो अब जो रिचेस्ट पर्सनस हैं वो उनके पास रिसोर्सेज का एक्सेस भी ज़्यादा है, वो कंज्यूम भी ज़्यादा कर रहे हैं, और एनवायरनमेंट पे जो एनवायरमेंटल वेलबींग की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी या उसका जो भी डैमेज झेलते हैं वो कौन झेलते हैं? वो सबसे कम वो झेलते हैं। और सबसे ज़्यादा जो पुअरेस्ट लोग हैं जिनको रिसोर्सेज मिल भी नहीं रहे हैं, कंज्यूम भी नहीं कर पा रहे हैं, बेनिफिट भी नहीं ले पा रहे हैं, और फिर भी ज़्यादा बर्डन किसके ऊपर आ रहा है? उन पुअर पीपल के ऊपर ही आ रहा है। The question is who is consuming what, from where and how much. अब यहाँ पे क्वेश्चन ये राइज हो रहा है कि कौन कितन, अ, क्या कंज्यूम कर रहा है, कहाँ से कंज्यूम कर रहा है और कितना ज़्यादा कंज्यूम कर रहा है, कितने क्वांटिटी में। The destruction of forest and wildlife is not just a biological issue. कि जो ये फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ जो डिस्ट्रक्ट हो रही हैं ये सिर्फ एक बायोलॉजिकल इशू नहीं है कि उनकी बायोलॉजिकल कुछ प्रॉब्लम्स हो रही हैं उसकी वजह से ही ये डिस्ट्रक्शन हमें देखने को मिल रहा है। The the biological loss is strongly correlated with the loss of cultural diversity. ठीक है, अभी जो बायोलॉजिकल लॉस है ये बहुत ही ज़्यादा इसका कोरिलेशन किसके साथ है कि जो वहाँ की कल्चरल डाइवर्सिटी है वो आ, भी लॉस में जा रही है। वो जैसे जैसे लॉस हो रही है तो बायोलॉजिकल लॉस भी हमें उसी के हिसाब से ही देखने को मिल रहा है। Such losses have increasingly marginalized and impoverished many indigenous and other forest depending communities who directly depend on various components of the forest and wildlife for food, drink, medicine, culture, spirituality, etc. अब ये जो लॉस हो रहा है इससे सबसे ज़्यादा सफ़र कौन कर रहा है? इससे सबसे ज़्यादा सफ़-, सफ़र वो लोग कर रहे हैं जो मार्जिनलाइज्ड हैं या फिर वो लोग सफ़र कर रहे हैं जो कि डिपेंडेंट है इन फॉरेस्ट रिसोर्सेज पे के ऊपर या इन वाइल्ड लाइफ पे, वो सबसे ज़्यादा सफ़र कर रहे हैं इस चीज़ में। ठीक है, जैसे कि अगर वो डिपेंडेंट है डायरेक्टली इन्हीं पे डिपेंडेंट, जैसे अगर हम ट्राइबल कम्युनिटीज़ की बात करें तो जो ट्राइबल कम्युनिटीज़ हैं, ट्राइबल पीपल हैं, वो फॉरेस्ट प्रोड्यूस के ऊपर ही डिपेंडेंट होते हैं। वहाँ पे उनकी एक अपनी लाइफ है, एक ट्रेडिशनल सेटअप है उनका। तो अगर वहाँ का जो फॉरेस्ट है वही डिस्ट्रक्ट हो जाएगा, वो उनका जो हैबिटेट एक तरीके से उनका घर है वो उन ट्राइबल पीपल का, तो अगर वो ही चला जाएगा तो उनका सर्वाइवल बहुत आ, मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि वो कम्प्लीटली डिपेंड उस फॉरेस्ट पे ही है, उस फॉरेस्ट प्रोड्यूस पे ही वो डिपेंडेंट है। Within the poor, women are affected more than men. In many societies, women bear the major responsibility of collection of fuel, fodder, water and other basic subsistence, subsistence needs. As these resources are depleted, the drudgery of women increases and sometimes they have to walk for more than 10 kilometers to collect these resources. अब क्या हो रहा है कि अगर हमारा जो हैबिटेट है या जो फॉरेस्ट वाइल्ड लाइफ है, अगर उनका डिस्ट्रक्शन होगा तो क्या होगा उसमें कि जो वो पुअर पीपल या जो भी सोसाइटी है, जो भी पीपल हैं, जो उन फॉरेस्ट प्रोड्यूस पे या उन फॉरेस्ट के ऊपर डिपेंडेंट थे या उन वाइल्ड लाइफ पे डिपेंडेंट थे, उनमें सबसे ज़्यादा हमें क्या देखने को मिलता है कि वो करते तो सफ़र सभी लोग हैं वो, लेकिन विमेन ज़्यादा सफ़र करती हैं मेन से। जो महिलाएँ हैं उन उन उनकी सफरिंग ज़्यादा हो जाती। क्यों? क्योंकि जो ये सोसाइटीज़ हैं, हमें सोसाइटीज़ देखने को मिलती हैं ज़्यादातर, उसमें क्या होता है कि जो ये काम होता है कि फॉरेस्ट से फ्यूल फॉडर कलेक्ट करना है, पानी भर के लाना है या अदर जो बेसिक नीड्स हैं उनको फुलफ़िल करना है, ठीक है, तो उसका जो काम है वो किसका होता है, वो विमेन का ही होता है, वो रोल विमेन प्ले करेंगी, ठीक है। पानी भर के लाना है, लकड़ियाँ लेके आनी है, फ्यूल फॉडर जो भी चीज़ें हैं वो सारा काम कलेक्ट करने का, लेके आने का काम विमेन का होता है। तो अगर जहाँ पे वो रह रहे हैं, अगर उनके आसपास के एरिया में मान लीजिए जो फॉरेस्ट है या फिर जो पानी वाटर रिसोर्सेज हैं, जहाँ से वो पानी भर के ला रही हैं या फॉरेस्ट से जो भी वो फॉरेस्ट प्रोड्यूस लेके आ रही हैं, अगर वहाँ से जो फॉरेस्ट है वो डिस्ट्रक्ट हो डिस्ट्रक्ट हो जाएगा, डैमेज हो जाएगा वहाँ से, हमें वो फॉरेस्ट रिसोर्सेज वहाँ से नहीं देखने को मिल रहे, तो अब विमेन को वही फ्यूल फॉडर कलेक्ट करने के लिए उनको और दूर जाना पड़ेगा, ठीक है। या वाटर रिसोर्सेज जो थे अगर वो यहाँ पे डैमेज हो गए हैं तो पानी लेने के लिए, पानी ढूँढने के लिए उनको और दूर जाना पड़ेगा, तो और दूर जाना पड़ेगा तो किसका ज़्यादा काम बढ़ रहा है, किसकी मेहनत इंक्रीज़ हो रही है, महिलाओं की। तो इसीलिए क्या कहा जा रहा है कि वो ज़्यादा सफ़र करती हैं मेन के कंपैरिजन में। This causes serious health problems for women and negligence of home and children because of the increased hours of work, which of, uh, often has serious social implications. ठीक है, अब इससे क्या होता है कि उनका काम और भी ज़्यादा बढ़ जाता है, तो अब उनको क्या होता है कि कुछ हेल्थ प्रॉब्लम्स होने लग जाती है, और हेल्थ प्रॉब्लम्स होने के बाद अब क्या चीज़ है कि अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो रही है, आप बीमार हैं, आपको कोई भी परेशानी है, डिजीज़ हो रही है, तो आप उसका अगर ट्रीटमेंट ले लेंगे तो यू विल बी ओके, आप अगर टाइमली ट्रीटमेंट ले लेंगे। लेकिन महिलाओं के केस में इस चीज़ को निगलेक्ट किया जाता है बहुत सारी जगहों पे। तो वो जो नेग्लिजेंस होती है, क्यों? क्योंकि उनके इन आ, काम जो है उनका बहुत ज़्यादा होता है, बर्डन ऑफ वर्क उन पे बहुत ज़्यादा होता है, तो वो बर्डन ऑफ वर्क की वजह से ना वो खुद ध्यान देती हैं अपनी हेल्थ पे और ना ही उनकी हेल्थ पे ज़्यादा ध्यान दिया जाता है।
तो उसका इफ़ेक्ट क्या पड़ता है कि बहुत ज़्यादा उनकी हेल्थ पे इम्प्लीकेशंस देखने को मिलती है, वो डिटीरियोरेट उनकी हेल्थ भी होती चली जाती है। तो सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा सफ़र करती ही महिलाएं हैं फिर। The indirect impact of degradation such as severe drought और deforestation induced floods etcetera also hits the poor the hardest. अब ये जो डिग्रेड हो रहा है, एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन हमें देखने को मिल रहा है, तो इसके कुछ इनडायरेक्ट इम्पैक्ट जैसे कि अगर बहुत ज़्यादा सूखा पड़ गया, सीवियर ड्रॉट आ गया, सीवियर ड्रॉट, तो अब जब बहुत ज़्यादा सूखा पड़ जाएगा तो जो रिच पीपल है वो तो अपना जुगाड़ कर लेंगे वहाँ पे, ठीक है, वो अपना कर लेंगे, लेकिन मरता कौन है? गरीब आदमी। या फिर डिफॉरेस्टेशन कर दिया, फॉरेस्ट रिसोर्सेज डिस्ट्रक्ट कर दिए, ठीक है, पेड़ काट दिए। अब डिफॉरेस्टेशन से क्या हुआ कि फ्लड आ गया, बाढ़ आ गई। अब बाढ़ से भी क्या है, क्या होगा, सबसे ज़्यादा कौन हारता है? एक गरीब आदमी ही सबसे ज़्यादा भुगतता है, सबसे ज़्यादा हार जाता है वहाँ पे, ठीक है। Poverty in these cases is a direct outcome of environmental destruction. तो इन केसेस में क्या है कि अगर एक पर्सन मान लीजिए जैसे एक मीडियम है कि चलो ठीक है, वो अपनी एटलीस्ट इतना अर्न कर पा रहा है, इतना वो कर रहा है कि अपनी फैमिली को सस्टेन कर रहा है, उनकी, उनकी बेसिक नीड्स फुलफिल कर पा रहा है, ठीक है, वो सेविंग्स नहीं कर पा रहा बट वो बेसिक नीड फुलफिल कर पा रहा है। लेकिन अगर एनवायरनमेंट ही डिस्ट्रक्ट हो जाएगा तो उससे क्या होगा, वो गरीबी में धकेल जाएगा बिल्कुल। अब वो जो बेसिक नीड्स फुलफिल कर पा रहा था वो बेसिक नीड्स भी फुलफिल नहीं कर पाएगा। तो एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन का एक आउटकम पॉवर्टी भी होता है। Therefore, forest and wildlife are vital to the quality of life and environment in the subcontinent. तो अब ये जो सारी चीज़ें, इससे हमें क्या पता चल रहा है कि फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ और इनको कंजर्व करना हमारे लिए या हमारी लाइफ के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। It is imperative to adapt to sound forest and wildlife conservation strategies. ठीक है, तो अभी क्या किसकी ज़रूरत है, अभी ज़रूरी क्या है, इम्पॉर्टेंट चीज़ क्या है कि हम ऐसी साउंड तरीके की अच्छी मतलब फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ को कंजर्व करने की स्ट्रैटेजीज बनाएं, लेकर आएँ और उनको संरक्षित करने पे ध्यान दें। ठीक है, तो अब इनको कंजर्व किस तरीके से करना है, अब हमें इसको संरक्षित किस तरीके से करना है। So conservation of forest and wildlife in India, मतलब इंडिया में भारत के ही पर्सपेक्टिव से हम देखेंगे कि किस तरीके से किया जाता है। Conserve Conservation in the background of rapid decline in wildlife population and forestry has become essential. ये हमने देख लिया कि अब इनको कि ये डिक्लाइन होते जा रहे हैं, डिप्लीट होते जा रहे हैं वाइल्ड लाइफ और फॉरेस्ट, तो इनको कंजर्व करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया है। But why do we need to conserve our forest and wildlife, ये क्वेश्चन का आंसर हम पीछे दे चुके हैं, समझ चुके हैं कि क्योंकि हमें इनको कंजर्व करना इसलिए ज़रूरी है कि ये डिप्लीट होते जा रहे हैं, एनवायरमेंटल एनवायरनमेंट डिग्रेड होता जा रहा है, एनवायरनमेंट डिग्रेड होगा तो हमें सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होगी, हर एक ऑर्गेनिज्म को प्रॉब्लम होगी। Conservation preserves the ecological diversity and our life support systems, water, air and soil. Conservation क्या करता है? अगर हम संरक्षित करके रखेंगे वाइल्ड लाइफ और फॉरेस्ट को तो वो क्या करेगा, वो एक बैलेंस बना के रखता है, एक इकोलॉजिकल डाइवर्सिटी बना के रखता है कि हमारा जो पर्यावरण है वहाँ पे हमें भिन्न भिन्नता देखने को मिलती है, विभिन्न तरीके की हमें स्पीशीज़ देखने को मिलेंगी और वो हमारी जो लाइफ है उसको सपोर्ट करेगा, एक सपोर्ट सिस्टम बनता है। जैसे कि पानी है, एयर है, मतलब अच्छी एयर, क्लीन वाटर हमें मिल रहा है, सॉइल अच्छी है, फर्टिलिटी फर्टाइल सॉइल है जिस पे कि हम प्लांट्स ग्रो कर पा रहे हैं, अपने क्रॉप्स ग्रो कर पाएंगे, ठीक है। बहुत सारी चीज़ें हैं जो हमें वो एक तरीके से एक सपोर्ट सिस्टम हमें प्रोवाइड करता है। It also preserves the genetic diversity of plants and animals for better growth of species and breeding. अब इनको कंजर्व करने का एक मतलब क्या भी होता है, एक बेनिफिट क्या होता है कि जो प्लांट्स एंड एनिमल स्पीशीज़ हैं उनकी हम जेनेटिक डाइवर्सिटी को भी प्रिजर्व कर सकते हैं। जेनेटिक डाइवर्सिटी को प्रिजर्व करने का क्या मतलब है कि जो स्पीशीज़ हैं वो बढ़ें, मतलब एक जैसे वही है कि ब्रीडिंग करें, वो उनकी ब्रीडिंग हो तो वो पॉपुलेशन इंक्रीज़ हो, ताकि वो जो भी हमने देखी थी कि एंडेंजर्ड कैटेगरी है, एक्सटिंक्ट कैटेगरी है, तो उसमें हमें कोई भी स्पीशीज़ देखने को ना मिले। For example, in agriculture, we are still dependent on traditional crop varieties. Fisheries too are heavily dependent on the maintenance of aquatic biodiversity. कि एग्रीकल्चर की अगर हम बात करें तो आज भी हम कुछ पुरानी ट्रेडिशनल क्रॉप वैरायटीज़ के ऊपर ही डिपेंडेंट हैं, ठीक है। और फिशरीज़ वो बहुत ही ज़्यादा डिपेंडेंट है किसके ऊपर, एक्वेटिक बायोडाइवर्सिटी के ऊपर, कि जो एक्वेटिक जो पानी की हमें बायोडाइवर्सिटी देखने को मिलती है वो किस तरीके की है उसके ऊपर ही डिपेंड करती है कि वहाँ पे फिशरीज़ किस तरीके की होगी, फिश स्पीशीज़ वहाँ पे कैसी होंगी। In the nineteen sixties and nineteen seventies conservationists demanded a national wildlife protection programme. The Indian Wildlife Protection Act was implemented in 1972 with various provisions for protecting habitats. अब नाइनटीन सिक्सटीज़ सेवेंटीज़ में क्या चीज़ देखी गई कि भाई हैबिटेट डिस्ट्रक्शन हो रहा है काफ़ी ज़्यादा, एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन हो रहा है, रिसोर्सेज डिप्लीट होते जा रहे हैं। तो उस टाइम जो कंजर्वेशनिस्ट हैं, मतलब कि जो इस चीज़ पे ध्यान रखते हैं कि भाई हमें संरक्षण, अब संरक्षण करने की ज़रूरत है, आवश्यकता हो गई है काफ़ी ज़्यादा, तो उन्होंने डिमांड की कि वाइल्ड लाइफ को प्रोटेक्ट करने के लिए कुछ प्रोग्राम लाया जाया गए लाया जाए, ठीक है। तो उस टाइम पे क्या हुआ कि 1972 में वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट लाया गया ताकि ये जो वाइल्ड लाइफ है और उनका जो हैबिटेट है उसको प्रोटेक्ट किया जा सके प्रॉपर तरीके से। And all India list of protected species was also published. मतलब कि ये जो प्रोटेक्टेड स्पीशीज़ हैं उसकी एक ऑल ओवर इंडिया क्या बनी, एक लिस्ट बनाई गई कि कौन कौन सी स्पीशीज़ जो है वो प्रोटेक्टेड है। The thrust of the program was towards protecting the remaining population of certain endangered species by banning hunting, giving legal, legal protection to their habitats and restricting trade in wildlife. ठीक है, तो क्या हुआ अब इस प्रोग्राम के तहत जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट लाया गया या जो प्रोग्राम था इसके तहत क्या किया गया, किस चीज़ पे ध्यान दिया गया कि जो पॉपुलेशन बची हुई है, अब जो पॉपुलेशन ख़त्म हो चुकी है, जो पॉपुलेशन हम खो चुके हैं जिन स्पीशीज़ की पॉपुलेशन को, हम उनको वापस नहीं ला सकते, लेकिन जो हमारे पास पॉपुलेशन बची हुई है अगर हम उन्हीं को कंजर्व करें, उन्हीं का ध्यान रखें, तो हम क्या कर सकते हैं, हम उसी की पॉपुलेशन वापस से नॉर्मल लेवल पे लेके आ सकते हैं। जैसे कि अगर कोई स्पीशीज़ एंडेंजर्ड कैटेगरी में है, एंडेंजर्ड कैटेगरी में मतलब उसकी पॉपुलेशन काफ़ी कम हो गई है, अगर अभी ध्यान नहीं दिया गया तो क्या हो जाएगी, वो एक्सटिंक्ट हो जाएगी, विलुप्त हो जाएगी। तो अभी ध्यान देने का क्या मतलब है कि जैसे कि उसमें क्या उन्होंने रखा कि भाई ये जो स्पीशीज़ हैं, जैसे कि जो एंडेंजर्ड स्पीशीज़ हैं उनकी हंटिंग नहीं हो सकती, हंटिंग बैन है, ठीक है, उस पर फ़ाइन और इम्प्रिजन इम्प्रिजनमेंट जो होगी पनिशमेंट मिलेगी अगर किसी ने ऐसा किया तो, ठीक है। उनको लीगल प्रोटेक्शन, उनके जो हैबिटेट है जहाँ पे वो रहते हैं उसको लीगल प्रोटेक्शन दी गई, ठीक है। ट्रेड को कम कर दिया गया, रिस्ट्रिक्ट कर दिया गया, ख़त्म कर दिया गया वाइल्ड लाइफ में। तो इस तरीके के कुछ चीज़ें हैं जिसकी वजह से पॉपुलेशन कम होती है, तो इनको अभी हमें रोकने की ज़रूरत है ताकि इन एंडेंजर्ड कैटेगरी की स्पीशीज़ को एक्सटिंक्ट कैटेगरी में जाने से हम रोक सकें, ठीक। तो ये जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट हमें देखने को मिलता है, इसमें हमें शेड्यूल्स देखने को मिलते हैं, schedule one, schedule two, schedule three, schedule four, schedule five and I think schedule six भी है। तो इसमें क्या किया गया है, इसमें अलग अलग स्पीशीज़ को मेंशन किया गया है। वो स्पीशीज़, वो जो शेड्यूल है उनका अपना अलग अलग मतलब है कि किस शेड्यूल की स्पीशीज़ को किस तरीके से क्या क्या चीज़ें उनके लिए बैन है या क्या क्या चीज़ें किस तरीके से हैं, ठीक है, उस शेड्यूल में मेंशनड है। तो उसमें क्या रखा गया, ये क्यों लाया गया, स्पीशीज़ को कंजर्व करने के लिए, ठीक है, वाइल्ड लाइफ को बचाने के लिए, right. Subsequently Central and many state governments establish national parks and wildlife sanctuaries about which you have already studied. अब इसके लिए क्या भी किया गया कि अब क्या बात हुई थी कि इनके हैबिटेट को बचाना है, हैबिटेट को प्रोटेक्ट करना है। अब जब इनके हैबिटेट को प्रोटेक्ट करना है तो इनके हैबिटेट को प्रोटेक्ट करने के लिए कुछ क्या किए गए, सेंट्रल या स्टेट गवर्नमेंट्स के द्वारा नेशनल पार्क्स और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज़ को इस्टेब्लिश किया गया ताकि इनके हैबिटेट को प्रॉपर तरीके से हम प्रोटेक्ट कर सकें। The central government has also announced several projects for protecting specific animals which were gravely threatened, including the tiger, the one-horned rhinoceros, the Kashmir stag or hangul, three types of crocodiles, freshwater crocodile, saltwater crocodile and the gharial, the Asiatic lion and others. Central government ने क्या किया, कुछ ऐसे प्रोजेक्ट्स भी चलाए। वो प्रोजेक्ट्स क्या थे, कुछ स्पेसिफिक एनिमल्स के लिए ही वो प्रोजेक्ट लाया गया था कि मतलब एक पर्टिकुलर प्रोजेक्ट उस स्पेसिफिक एनिमल को बचाने के लिए है। वो एनिमल्स जो कि बहुत ही ज़्यादा, अ, एक्सट्रीम लेवल पे थ्रेटेंड है, खतरे में है, बहुत ज़्यादा खतरे में है, ठीक है। जैसे कि प्रोजेक्ट टाइगर लाया गया 1973 में, ठीक है, 1992 में या 1993 में आई थिंक प्रोजेक्ट एलिफेंट लाया गया, प्रोजेक्ट राइनो लाया गया वन हॉर्न राइनोसरस के लिए, ठीक है, क्रोकोडाइल्स के लिए, अ, प्रोजेक्ट्स लेके आए गए उनको संरक्षण करने के लिए। तो इस तरीके से काफ़ी प्रोजेक्ट्स लेके आए गए। Most recently the Indian elephant, black buck, chinkara, the great Indian bustard, godawan and the snow leopard etcetera have been given full और लीगल और partial legal protection against hunting and trade throughout India. अभी रिसेंटली भी कुछ, अ, काफ़ी ये ऐसे एनिमल्स हैं, स्पीशीज़ हैं जिनको लीगल प्रोटेक्शन प्रोवाइड की गई है, कुछ को पूरी की पूरी लीगल प्रोटेक्शन प्रोवाइड की गई है, कुछ को, अ, आधी प्रोटेक्शन प्रोवाइड की गई है। किसके लिए? कि भाई इनका ट्रेड नहीं किया जाएगा, इनकी हंटिंग नहीं की जाएगी, ताकि इनको संरक्षित कर सके, इनका, इनको बचा सकें हम। The conservation projects are now focusing on biodiversity rather than on a few of its components. अब जो ये कंजर्वेशन प्रोजेक्ट्स हैं ये पूरी की पूरी बायोडाइवर्सिटी को कंजर्व करने पे ही फोकस कर रहे हैं, बजाय कि उसके कुछ कंपोनेंट्स पे ही। ये ओवरऑल उसी पे फोकस कर रहे हैं। There is now a more intensive search for different conservation measures. अब ये तो कुछ कंजर्वेशन मेजर्स जो लाए गए, लेकिन अभी और भी ज़्यादा डीपली रिसर्च चल रही है ताकि और अच्छे कंजर्वे इनको संरक्षित करने के उपाय ढूंढे जा सके और ऐसे मेजर्स लेके आए जा सकें ताकि हम प्रॉपर तरीके से इनको संरक्षित कर सकें। Increasingly Even insects are beginning to find a place in conservation planning. अब क्योंकि इसको पूरा का पूरा क्या है, कुछ कंपोनेंट्स ही नहीं, अब क्या टारगेट है कि पूरी की पूरी बायोडाइवर्सिटी पे ही फोकस किया जा रहा है। तो आज हमें ये चीज़ भी देखने को मिल रही है कि जो छोटे से छोटे छोटे इंसेक्ट्स हैं वो भी हमें कंजर्वेशन प्लानिंग में वो भी हमें देखने को मिल रही है, वो भी एक पार्ट है जिनको बचाने पे ध्यान दिया जा रहा है, जिनको बचाने पे बात की जा रही है। In the notification under Wildlife Act of 1980 and 1986, several hundred butterflies, moths, beetles and one dragonfly have been added to the list of protected species. अब जो प्रोटेक्टेड स्पीशीज़ की लिस्ट जो जारी की गई थी वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के तहत, तो उसके बाद जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1980 में लेके आया गया, ठीक है, फिर 1986 में लेके आया गया, तो उसमें काफ़ी इंसेक्ट्स या जैसे बटरफ्लाई, मोथ्स, बीटल्स, ड्रैगनफ्लाई ये भी एडेड थे। In 1991, for the first time, plants were also added to the list starting with 6 species. फिर 1991 के एक्ट में क्या हुआ, इस लिस्ट में हमें प्लांट्स भी देखने को मिले और स्टार्टिंग किससे हुई, प्लांट्स की 6 स्पीशीज़ को ऐड किया गया यहाँ पे, ठीक है। तो क्या हो रहा है, अब इस बेस को जैसे थोड़े से स्टार्ट करके इसको बढ़ाया जा बढ़ाते जाए जा रहे हैं और सब कुछ इसमें ऐड किया जा रहा है कि सब हर, क्योंकि हर किसी की इंपॉर्टेंस को समझा जा रहा है और हर एक स्पीशीज़ को चाहे वो छोटी ही क्यों ना है, कितनी भी छोटी नहीं है, उसको हमें क्या संरक्षित करना है, उसको हमें बचाना ही बचाना है, राइट। उसके बाद है नेक्स्ट हमारा टॉपिक है types and distribution of forest and wildlife resources. अब फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ जो रिसोर्सेज है वो किस किस तरीके के देखने को मिलते हैं और कहाँ कहाँ पे ये हमें डिस्ट्रीब्यूटेड है, मतलब कहाँ कहाँ पे हमें देखने को मिलते हैं। If we want to conserve our vast forest and wildlife resources, it is rather difficult to manage, control and regulate them. अब क्योंकि जो वाइल्ड लाइफ रिसोर्सेज और फॉरेस्ट है वो बहुत ही ज़्यादा फैले हुए हैं, बहुत ही ज़्यादा है, तो उनको कंजर्व करना, उनको प्रोटेक्ट करना, कंट्रोल करना, रेगुलेट करना बहुत ज़्यादा ईजी नहीं है क्योंकि बहुत ज़्यादा फैले हुए हैं। In India, much of its forest and wildlife resources are either owned or managed by the government through the forest department or other, other government departments. तो इंडिया में ये जो फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ रिसोर्सेज हैं ये या तो आ, सरकार खुद मैनेज करती है फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के तहत, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के मदद से, मतलब फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के अंडर आता है, या फिर आ, सरकार के ही कुछ अलग डिपार्टमेंट्स हैं जो कि जिनके थ्रू ये इनको मैनेज करवाते हैं। तो इनकी कुछ कैटेगरीज बना दी गई हैं ताकि इनको प्रॉपर तरीके से मैनेज किया जा सके। तो इन्होंने सबसे पहले बनाया रिजर्व्ड फॉरेस्ट। रिजर्व्ड फॉरेस्ट कौन से हैं? आरक्षित one. More than half of the total forest land has been declared reserved forest. Reserve forest वो हैं जिसमें कि एक फॉरेस्ट लैंड जो है, जो पूरी एक जगह पे जो ज़मीन है उसमें आधी से ज़्यादा रिजर्व फॉरेस्ट में रिजर्व फॉरेस्ट डिक्लेयर की कर, कर दी गई है।
Reserved forests are regarded as the most valuable as far as the conservation of forest and wildlife resources are concerned. मतलब रिजर्व्ड कौन से हैं? रिजर्व करके रख दिए भाई। रिजर्व करके रखना क्या है कि ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है भाई, इनको रख दो। तो क्या है, जो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है कि हमें इनको तो बचाना ही बचाना पड़ेगा, इनको कंजर्व करके ही रखना पड़ेगा, वो हमारे किसमें आ जाते हैं? रिजर्व्ड फॉरेस्ट में, आरक्षित वन में। सेकंड इन्होंने क्या किया, प्रोटेक्टेड एरियाज। प्रोटेक्टेड मतलब कि जिनको प्रोटेक्शन के अंदर रखा है कि अब क्या है कि इनको अब प्रोटेक्ट करना है कि हाँ चलो ठीक है, जो है ठीक है, अब इनको फर्दर हमें यहाँ पे डिप्लीशन नहीं करना है, इनको हमें प्रोटेक्ट बचाना है, प्रोटेक्ट करना है, संरक्षित करना है। Almost one third of the total forest area is protected area as declared by the forest department. This forest land are protected from any other further depletion. Total forest area जितना भी है उसका जो एक तिहाई है, एक तिहाई प्रोटेक्टेड डिक्लेयर किया जा चुका है फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के द्वारा। और प्रोटेक्टेड कौन से हैं, जिनको जिसमें और ज़्यादा जितना है ना उतने ही लेवल पे रखना है या फिर उसमें बढ़ाना ही है, हमें उसको डिप्लीट होने से बचाना है। अब थर्ड उन्होंने क्लासीफाई किया अनक्लास्ड फॉरेस्ट, वो फॉरेस्ट जिनको कि क्लासीफाई ही नहीं किया गया, वहाँ पे बाकी की आ गई, जैसे कि अदर फॉरेस्ट है या वेस्ट लैंड्स है belonging to both government and private individuals and communities. मतलब जो दूसरे तरीके के रिजर्व और प्रोटेक्टेड के अलावा जो फॉरेस्ट है या फिर जो वेस्ट लैंड्स हैं वो आ जाती हैं अनक्लास्ड फॉरेस्ट में। So reserved and protected forest are also referred to to as permanent forest estates maintained for the purpose of producing timber and other forest produce and for protective reasons. कि रिजर्व्ड और प्रोटेक्टेड तो वो है ना जिनको हमें संरक्षित करना है, जिनको हमें बचाना है। क्यों? क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो परमानेंट उनको हम कह सकते हैं क्योंकि वो रहेंगे ही रहेंगे। उनको क्यों बचाव किया जा रहा है उनका? ताकि वो रहें जैसे हैं एटलीस्ट वैसे तो रहें ही, उससे ज़्यादा वो कम ना हो। Madhya Pradesh has the largest area under permanent forest constituting 75% of its total forest area. ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है कि सबसे ज़्यादा फॉरेस्ट एरिया परमानेंट फॉरेस्ट का कहाँ पे है, कौन सी स्टेट में? मध्य प्रदेश में। Jammu Kashmir, Andhra Pradesh, Uttarakhand, Kerala, Tamil Nadu, West Bengal and Maharashtra have large percentages of reserve forest of its total forest area, while Bihar, Haryana, Punjab, Himachal Pradesh, Orissa, Rajasthan have a bulk of it under protected areas. तो ये एक स्टेट्स दे रखी है कि कौन सी स्टेट में ज़्यादा रिजर्व फॉरेस्ट है, कौन सी में प्रोटेक्टेड है, तो इस पर एक थोड़ी सी नज़र मार लेना। All north eastern states and parts of Gujarat have a very high percentage of their forest as unclassed forest managed by local communities. मतलब कि जो नॉर्थ ईस्ट की स्टेट्स हैं, उत्तर पूर्वी जो राज्य हैं और जो गुजरात है, वहाँ पे हमें अनक्लास्ड फॉरेस्ट देखने को मिलते हैं। ठीक है, सो, बहुत ज़्यादा टिपिकल नहीं है, बस एक ओवरव्यू लेने वाला चैप्टर है ये। तो आज के लेक्चर को यहीं तक रखते हैं, इसको एक बार रीड कर लीजिएगा गाइस, ईजी है वैसे मेरे हिसाब से, कोई डाउट नहीं आएगा, बट स्टिल कोई भी डाउट आता है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Till then thank you so much, have a great day ahead, जय हिंद।